लोग जो है अलग अलग बाहुबली दबंग लोगों के साथ खड़े होते थे, सिर्फ और सिर्फ जो है पाँच साल आप पत्रकारों के साथ खड़े हो जाए, बिहार को, बिहार के पत्रकार जो है बदल के रख देंगे। मैं जो पूछ रहा हूँ वो बताइए, मेरे शादी से बिहार को क्या फायदा होगा, मेरे शादी से देश को क्या फायदा होगा? मैं शादी करूँ ना करूँ उससे देश को कुछ फायदा होने वाला है? मेरे पर्सनल लाइफ से देश को कुछ फायदा होने वाला है? बिहार को कुछ फायदा होने वाला है? नहीं होने वाला है। तो मेरा पर्सनल लाइफ गया भाड़ में, उससे क्या मतलब है? मैं अगर देश के लिए जो कर, कुछ कर रहा हूँ, बिहार के लिए कुछ कर रहा हूँ या गलत भी कुछ कर रहा हूँ, उन सब चीज़ों पे सवाल कीजिएगा तो क्या पता मैं अपनी गलतियों को सुधारूंगा और कुछ और अच्छे ढंग से काम करने का प्रयास करूंगा। तो शादी वोदी तो ये इसका जवाब
अभी जो जिस तरह से पत्रकारिता करते हैं, पूरी दिन पूरी रात घूमते हैं, सर कहीं आपको डर नहीं लगते हैं?
आ, डर तो लगेगा ही। समस्या क्या है कि आ, आ, डर के आगे जीत है और वहीं डर के आगे जीतने का प्रयास करते हैं। क्या है कि मैं लव मैरिज के खिलाफ हूँ। कोई भी आदमी चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी धर्म का हो, अगर वो लव करता है और बिना माँ बाप के इच्छा से करता है और उसके प्यार के वजह से सांप्रदायिक माहौल खराब होता है, उसके प्यार के वजह से जो है वहाँ पे हिंसा भड़क जाता है, तो गलत है। कोई छोटा या बड़ा नहीं होता है। आ, आप देखिएगा, आप ध्यान से नोटिस कीजिएगा कि मैं जितने भी छोटे पत्रकार हैं उनको ज़्यादा इंटरव्यू देता हूँ। आप देखिएगा नाइन्टी परसेंट मेरा इंटरव्यू जो है आ, ये चीज़ है, जितने भी लोग अभी तीन चार लोग जो आए थे सभी लोग ये चीज़ है।
सर, सर वो तो अभी देख ही लिए।
बड़े पत्रकार तो हमको खुद ही नहीं पूछते हैं। <laughs> बड़े चैनल
जो एक आदमी को डर होते हैं, कहीं भी जाते हैं, जो करप्शन, करप्शन बंद हो जाते हैं, वो पत्रकार मनीष भैया हमारे साथ हैं। ये जो इनको देख करके दूर दूर भागते हैं। भैया के नाम से क्यों अगर करप्शन जो होता है, जो चो, चोरी जो करते हैं नेता लोग डर से भागते हैं, क्यों भागते हैं? सबसे पहला सवाल यही करेंगे। तो आपको देख कर क्यों डर?
आ, सिर्फ मेरे से नहीं, बिहार के जितने भी ईमानदार पत्रकार हैं उनके डर से जो है भ्रष्टाचारी भागते हैं। तो उसमें सिर्फ मेरा श्रेय नहीं है, बिहार के जो लोग भी बढ़िया से काम कर रहे हैं, ईमानदारी पूर्वक काम कर रहे हैं, उन सबसे जो है ना भ्रष्टाचारियों को डर लगता है।
सबसे पहले
समस्या क्या है कि इसके लिए हम गांव के लोग ही दोषी हैं, हम ही लोग दोषी हैं। हम लोग गलत नेताओं का चुनाव कर देते हैं, सही है कि नहीं है? और जिस दिन हम लोग सही नेताओं का चुनाव कर देंगे, जिस दिन सही लोग जो है आने लगेंगे, उस दिन जो है रिफॉर्म हो जाएगा। और गांव के लोग जो है चुनाव के समय में जो है मुखिया, वार्ड, जात के नाम पे, विधायक जात के नाम पे, जिला परिषद जात के नाम पे, पैसा के नाम पे, तो ये सारी चीज़ें जिससे ऊपर उठ के सोचना पड़ेगा हम लोगों को। मैं पूरे बिहार का बात कर रहा हूँ, मैं आपके गाँव का बात नहीं कर रहा हूँ। क्या पता आपके गाँव के लोगों ने ऐसा नहीं किया होगा, लेकिन फिर भी वो लोग झेल रहे हैं। किसी और का भी गुनाह का सजा जो है किसी और को झेलना पड़ता।
सर ये आप दूसरा सवाल सर ये है कि हम लोग अभी कहीं रिपोर्टिंग करने जाते हैं, जैसे मान लीजिए कोई सरकारी वाले काम जैसे हो रहा है, कहीं पे रोड बन, बन रहे हैं, हम लोग आवाज़ उठा रहे हैं, उसको सर हम लोगों को दबका मार के दबा दिया जाता है, क्यों होता है? इसी पर हमको बताइए, आप कैसे कर लेते हैं?
देखिए समस्या आ, इसके लिए भी जो है ग्रामीण ही दोषी है, लोग ही दोषी है।
जरा सोचिए, जिस गांव में भ्रष्टाचार हो रहा है वहां पे एक पत्रकार आवाज़ उठा रहा है, तो पत्रकारों के साथ गांव वाले लोग और वहां के सोसाइटी के लोग, वहां के समाज के लोग खड़े हो जाएंगे, तो कोई आपको दबाएगा क्या? नहीं दबाएगा। तो लोगों को पत्रकारों के साथ खड़ा होना सीखना होगा। लोग जो नेताओं के साथ खड़े होते थे, लोग जो है अलग अलग बाहुबली दबंग लोगों के साथ खड़े होते थे, सिर्फ और सिर्फ जो है पाँच साल आप पत्रकारों के साथ खड़े हो जाए, बिहार को, बिहार के पत्रकार जो है बदल के रख देंगे।
तीसरा सवाल सर ये है, जैसे कि अभी आप जानते हैं कि इंदिरा आवास मिलते हैं, आवास मिलते हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना होता है सर, उसमें अभी जो है कि हमारे क्षेत्र में भी दस दस हज़ार रुपया लिया जा रहा है एक किस्त का, सर इस पे आप क्या कहना चाहिएगा?
प्रधानमंत्री आवास योजना। आ, इसके लिए आ, वो लोग दोषी है जो लोग पैसा देते हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना में जब आपका नाम सेलेक्ट हो जाता है तो आपको आवास मिलेगा ही मिलेगा, किसी भी हाल में मिलेगा ही। जो भ्रष्ट लोग हैं वो लोग क्या करते हैं, जब आपका नाम सेलेक्ट हो जाता है तो लिस्ट निकलवा लेते हैं और लिस्ट, लिस्ट निकलवाने के बाद जो है ना वो आपसे पैसा मांगते हैं। तो विनती है आप लोग पैसा ना दें।
तीसरा सवाल सर ये, चौथा सवाल ये है आपसे कि आ, सर जैसे कि आप अभी जो जिस तरह से पत्रकारिता करते हैं, पूरी दिन पूरी रात घूमते हैं, सर कहीं आपको डर नहीं लगते हैं?
आ, डर तो लगेगा ही। समस्या क्या है कि आ, आ, डर के आगे जीत है और वहीं डर के आगे जीतने का प्रयास करते हैं।
सर एक बात यह है, जैसे हम लोग छोटे पत्रकार हैं मान लीजिए सर, आप लोगों को जैसे कौन
कोई देखिए कोई छोटा या बड़ा नहीं होता है। आ, आप देखिएगा, आप ध्यान से नोटिस कीजिएगा कि मैं जितने भी छोटे पत्रकार हैं उनको ज़्यादा इंटरव्यू देता हूँ। आप देखिएगा नाइन्टी परसेंट मेरा इंटरव्यू जो है आ, ये चीज़ है।
सर, सर वो तो अभी देख ही लिया आपका,
जितने भी लोग अभी तीन चार लोग जो आए थे सभी लोग ये चीज़ है। बड़े पत्रकार तो हमको खुद ही नहीं पूछते हैं <laughs> बड़े चैनल तो हमको खुद ही नहीं पूछते।
ठीक है सर। ये सर एक चीज़ और बोलेंगे, जैसे कि जिस अभी जो आप बताए लव मैरिज जो करते, जो अभी सवाल चल रहा था, क्या लव मैरिज करना क्या गलत है?
लव मैरिज करना गलत नहीं है, लेकिन बिना माँ बाप के इच्छा से लव मैरिज करना गलत है और वो नहीं होना चाहिए।
और सर एक और आपका वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा अभी ट्रेंडिंग में है, जैसे कि आप भारत एक नई सोच जो पत्रकार है, जो लड़की उसका नाम तो नहीं जानते हैं, उससे
और तो देखिए समस्या क्या, समस्या क्या है कि मैं लव मैरिज के खिलाफ हूँ। कोई भी आदमी चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी धर्म का हो, अगर वो लव करता है और बिना माँ बाप के इच्छा से करता है और उसके प्यार के वजह से सांप्रदायिक माहौल खराब होता है, उसके प्यार के वजह से जो है वहाँ पे हिंसा भड़क जाता है, तो गलत है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए और आपके साथ भी नहीं हो। आप ही से मैं पूछना चाहता हूँ, आपकी बहन जो है अगर आप लोगों के इच्छा के बगैर जो है किसी और से प्यार करेगी तो आप लोग क्या उसका पूजा करेंगे?
नहीं नहीं।
तो ये चीज़ है, तो ये नहीं होना चाहिए, पहला चीज़। दूसरा चीज़ कि अगर वो प्यार कर ही ली आप लोगों के इच्छा के बगैर, तो फिर आप उसको घर से निकालिए, मारिए मत। जो लोग बिहार में मार देते हैं वो भी गलत है, तो वो हॉनर किलिंग तो होना ही नहीं चाहिए।
जैसे आ, सर एक चीज़ और बताइए, जैसे कि हम लोग पत्र मतलब पत्रकारिता करने जाते हैं स्कूल में या दिखाने के लिए, वहाँ की स्थिति ठीक नहीं है, तो क्या सर उसमें हमको जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए? जैसे पत्रकार को अभी भी हमारा एक वीडियो वायरल हो रहा है, जो पत्रकार गया वहाँ पत्रकार को मारा गया, बुरी तरह से मारा गया, इस क्या करना चाहिए स्कूल में?
देखिए देखिए स्कूल की स्थिति बहुत दयनीय है, बहुत ख़राब है।
और आप जाइए स्कूल में, लॉजिकली तरीके से चीज़ों को दिखाइए। दिखाना कोई गुनाह नहीं है, लेकिन कुछ जो है टीचर लोग जो है वो गलत करते हैं, लेकिन कुछ पत्रकार भी गलत कर रहे हैं, कुछ पत्रकार भी गलत कर रहे हैं। आप जाते हैं स्कूल में, लेकिन आप कम से कम थोड़ा सा लॉजिकली तरीके से सवाल पूछिए, कम से कम थोड़ा सा चीज़ों के बारे में एनालिसिस कर लीजिए, जानकारी इकट्ठा कर लीजिए कि मिड डे मील में कितना राशन आता है, मिड डे मील होता क्या है, कब देना है, आ, उसका मेनू कार्ड क्या होता है, स्कूल में कितने कमरे होना चाहिए, कितने टीचर, ये सब चीज़ों को जानकारी इकट्ठा कर लीजिए। लेकिन अभी मैं देख रहा हूँ कि आ, आ, मतलब कि सभी लोग आ, मतलब कि स्कूल पे लगे हुए हैं। उम्मीद है कि स्कूल में थोड़ा बहुत सुधार होगा। लेकिन जब मैं स्कूल में जाता हूं तो आप लोगों ने ध्यान दिया होगा कि मैं टीचर से उलझने का प्रयास नहीं करता हूं, शिक्षक से उलझने का प्रयास नहीं करता हूं, क्योंकि शिक्षक कहीं नहीं तो कहीं एग्जाम क्वालिफाई करके आया है, और अगर एग्जाम क्वालिफाई करके आया है, गलत शिक्षक अगर एग्जाम क्वालिफाई करके आ गया है तो शिक्षक से ज़्यादा वो सिस्टम दोषी है जिसने गलत शिक्षक को एग्जाम क्वालिफाई करा दिया। तो शिक्षक से आप लोग मत उलझिए, आप लोग स्कूल के चीज़ों को दिखाइए। लेकिन जो आप लोग जो है शिक्षक से उलझ जाते हैं वो भी गलत है, नहीं उलझना चाहिए।
सर दोस्त ये और मेरा सब
जब मैं यहाँ पे आऊँगा उस समय आप एक बार आइएगा और मैं आपके साथ चलूँगा।
सर दूसरी बात है, मैं ये कहना चाहूँगा कि आप शादी कब कर रहे हैं?
ये आपका दूसरा बात नहीं है, ये आपका दसवां बात है।
चलिए कोई बात नहीं है ये आ,
अच्छा ये बताइए, बहुत सारे लोग जो है उनको पता है कि शादी वाला मैटर पे पूछूंगा तो मनीष भैया कुछ नहीं तो कुछ बोलिए देगा, वीडियो चलिए जाएगा। मेरे शादी से बिहार को क्या फ़ायदा होगा?
सर आप सुनिए
मैं जो पूछ रहा हूँ वो बताइए ना। नहीं नहीं नहीं, मैं जो पूछ रहा हूँ वो बताइए, मेरे शादी से बिहार को क्या फ़ायदा होगा? मेरे शादी से देश को क्या फ़ायदा होगा? मैं शादी करूँ ना करूँ उससे देश को कुछ फ़ायदा होने वाला है? मेरे पर्सनल लाइफ से देश को कुछ फ़ायदा होने वाला है? बिहार को कुछ फ़ायदा होने वाला है? नहीं होने वाला है। तो मेरा पर्सनल लाइफ गया भाड़ में, उससे क्या मतलब है? मैं अगर देश के लिए जो कर कुछ कर रहा हूँ, बिहार के लिए कुछ कर रहा हूँ या गलत भी कुछ कर रहा हूँ, उन सब चीज़ों पे सवाल कीजिएगा तो क्या पता मैं अपनी गलतियों को सुधारूंगा और कुछ और अच्छे ढंग से काम करने का प्रयास करूंगा। तो शादी वोदी तो ये जिसका जवाब देते देते थक गया हूँ।
सर सबसे मेन बात ये है कि जैसे आपको देख करके बहुत आदमी को उम्मीद है, है ना, जैसे उस जी नहीं, जैसे कि आपके बारे में उसका सोचना फर्ज है, जैसे कि हम आपको देख करके बहुत कुछ सीख रहा हूँ।
तो बहुत आदमी को उम्मीद है मेरे को देख के तो बहुत आदमी शादी ना करे।
तो ब्याह अभी तो मेरा हो गया है,
ब्याह हुआ किया है कि नहीं? हो गया। तो अब देखिए अंडर एटीन में अठारह साल से कम उम्र का लड़का जो है ब्याह कर लिया है। अब देखिए अब बढ़ा दिया ये एज, ये चीज़ है।
मेरा एज पच्चीस साल है। नहीं नहीं पच्चीस साल है
तो कम से कम आप हमसे सीख रहे थे तो कम से कम तीस साल तक तो इंतजार।
मेरा। सर आपको जब जाने तब तो मेरा शादी हो गया था उससे पहले।
अब बताइए, तो कम से कम जो लोग हमको जान गए हैं वो कम से कम तीस साल, कम से कम तीस साल तक वो लोग इंतजार करें और उसके बाद से शादी करें।
चलिए सर आप उम्मीद करते हैं कि सर कि हमारे बात आप सुने हैं और हमारे गांव आप जरूर जाइएगा एक बार कम से कम घूमने। और आपके लिए मैं ही नहीं, मेरे गांव का एक एक आदमी आपका वहाँ पर उम्मीद लगा के बैठे हैं कि कभी न कभी एक बार आप वहाँ पर जरूर आइएगा। ये सर मैं अपने फैन फॉलोइंग के लिए नहीं बोल रहा हूँ, वहाँ पर आपकी उम्मीद है, सिर्फ एक ही उम्मीद है कि मनीष भैया आएगा हमको नीलाई दिला दिला सकते हैं।
ठीक है, बिल्कुल हम आप पहले तक हटा दीजिए, नहीं तो आज तक वाला आप पे भी केस कर देगा, हम पे भी किया है, नहीं तो बाद में फंस जाइएगा और फिर बोलिएगा मनीष भैया के चक्कर में।
बोलिएगा कम से ठीक है,
हाँ हाँ चला दीजिएगा इसको, कोई दिक्कत नहीं। आज तक वाले ने केस किया मेरे ऊपर, तो ऑन कैमरा बोल रहा हूँ, तो उत, तक हटा दीजिएगा, नहीं तो हम लोग तो झेल रहे हैं, आपको भी झेलना पड़ेगा।
अच्छा ठीक है सर, कोई बात नहीं है। ठीक है सर, कोई बात नहीं, आप बोल दिए जरूर हम तक हटा। ठीक है सर, ठीक है सर। आप देख रहे थे मनीष भैया को और Ham Tak news. जय हिंद, जय भारत। इस।